गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. आज मैं बात करूंगा TOXIC KIDNEY के बारे में। जब मैं TOXIC KIDNEY की बात कर रहा हूं तो TOXIC KIDNEY का मतलब यह है कि KIDNEY शायद PROPERLY काम नहीं कर रही है, जिसके चलते टॉक्सिन्स आपकी बॉडी में जनरेट हो रहे हैं एंड ये TOXIC KIDNEY is creating the problem. Now अगर आप TOXIC KIDNEY या KIDNEY को PROPERLY देखें तो हमारी जो KIDNEY की जिम्मेदारी है कि वो हमारी जो बॉडी है उसमें जो वेस्ट मटेरियल है उसको क्लियर करे एंड उसको यूरिन के रास्ते से बाहर निकाले। कभी-कभी जो KIDNEY है वो डैमेज हो जाती है। अगर Kidney Damage के हम मोटे तौर पर कारणों को देखें जो ज्यादा परेशानी डालते हैं, वो या तो कोई फिजिकल इंजरी हुई जिसके चलते KIDNEY में चोट लग गई, नंबर दो कोई इंफेक्शन हुए जैसे परसिस्टेंट या बार-बार यूरिनरी ट्रैक्ट इंफेक्शन हुआ, पाइलोनेफ्राइटिस हुई या ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस जैसी भी चीज हुई, तो इसके चलते जो KIDNEY है वो डैमेज हो जाती है। नंबर तीन, जो लॉन्ग स्टैंडिंग डायबिटीज है उसके चलते Kidney Damage होती है जिसे कहते हैं डायबिटिक नेफ्रोपैथी। ऐसे ही अगर ब्लड प्रेशर लंबे समय से है, ब्लड प्रेशर अनकंट्रोल्ड है, तो जो ब्लड प्रेशर है उसके चलते Kidney Damage हो जाती है जिसे कहते हैं हाइपरटेंसिव नेफ्रोपैथी। तो इनमें जो KIDNEY है वो डैमेज हो जाती है। इसके अलावा अगर KIDNEY में स्टोन्स हैं, उनको PROPERLY ट्रीट नहीं किया गया और उनमें अगर इंफेक्शंस डेवलप होते हैं तो Kidney Damage हो जाती है। इसका मतलब है कि ये पांच चीजें हैं जो KIDNEY को डैमेज करने की ताकत रखती हैं। नंबर वन, कोई फिजिकल इंजरी हुई या KIDNEY में चोट लग गई। नंबर दो, KIDNEY में इंफेक्शंस हुए बार-बार, अनट्रीटेड रहे। नंबर तीन, अनकंट्रोल्ड डायबिटीज मेलाइटिस है लंबे समय से। नंबर चार, ब्लड प्रेशर अनकंट्रोल्ड है लंबे समय से। नंबर पांच, KIDNEY में स्टोन्स हैं जिसे आपने ट्रीट नहीं किया एंड उनने कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट किए। नाउ अगर ये सब के चलते Kidney Damage होती है तो ये बात सही है कि KIDNEY जो है वास्तव में टॉक्सिन्स को फ्लश नहीं कर पाती और जो टॉक्सिन है वो बॉडी में बिल्डअप होते हैं तो प्रॉब्लम होती है। नाउ जहां तक टॉक्सिन बिल्डअप का सवाल है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम या विडंबना यह है कि Kidney Damage होती चली जाती है, इसके लक्षण इतने धीमे धीमे आगे बढ़ते हैं कि सालों साल ये अननोटिस्ड चले जाते हैं, इन आपको पता भी नहीं लगता है। इनफैक्ट आपको पता तभी लगता है जब KIDNEY सिग्निफिकेंटली डैमेज हो जाती है या बियॉन्ड रिपेयर हो जाती है। इसलिए इस तरह की जो प्रॉब्लम्स हैं उनको साइलेंट किलर माना जाता है, because जो अर्ली सिम्टम्स होते हैं वो नजरअंदाज हो जाते हैं या पहचान में नहीं आते हैं। तो जो कुछ कॉमन साइंस एंड सिम्टम्स हैं आज मैं उनके बारे में बात करूंगा।
Number one is the swollen ankles and feet. अगर पांव में इस तरह की स्वेलिंग आ रही है तो इसको ध्यान से देखिए, इसको नजरअंदाज मत करिए। जहां तक किडनी का सवाल है, इसका काम है कि बॉडी के अंदर से वेस्ट को बाहर निकाले और जो वेस्ट को बाहर निकाले उसके साथ ही सोडियम को भी यूरिन के रास्ते से बाहर निकाल दे। अगर किडनी प्रॉपरली काम नहीं कर रही है तो बॉडी के अंदर सोडियम रिटेन होगा। अगर बॉडी के अंदर सोडियम रिटेन होगा तो सोडियम वास्तव में पानी को रिटेन करेगा और पानी अगर रिटेन होगा तो बॉडी में स्वेलिंग आएगी। ये जो स्वेलिंग है सवेरे सो के उठेंगे तो चेहरे पे दिखेगी, जिसे पफीनेस ऑफ द फेस कहते हैं, आईज के नीचे दिखाई देगी एंड बाकी आप देखेंगे तो हाथों और पैरों में भी आपको स्वेलिंग दिखाई देगी। ये वास्तव में सोडियम की ज्यादा अमाउंट के कारण है। नंबर दो पर आती है वीकनेस एंड टायर्डनेस। जो किडनी की जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं या for that matter even liver की भी जितनी प्रॉब्लम्स हैं, उनमें tiredness is one of the persistent symptom, जिसमें लगातार आपको लगता है कि ऐसी थकान लगी हुई है कि जिसको आप अंडरस्टैंड नहीं कर पाते हैं। आप लगातार कमजोर महसूस करते हैं, टायर्ड महसूस करते हैं। ये इसलिए कि बॉडी में लगातार टॉक्सिन बिल्डअप होते चले जाते हैं, यानी जो टॉक्सिन जो बिल्डअप होते हैं ये वीकनेस एंड टायर्डनेस के लिए जिम्मेदार होते हैं। ये जो वीकनेस है, टायर्डनेस इतनी ज्यादा हो सकती है कि जो सिंपल काम जो आप घर में करते हैं, नहाने जाना है, आपको यहां से वहां मूव करना है, इवन ये जो छोटे-छोटे काम हैं ये भी काफी डिफिकल्ट आपको महसूस हो सकते हैं। Now the third one is the decreased appetite. भूख कम हो जाती है। जो भूख कम होती है उसके तीन कारण हैं जो आप देखिए। नंबर वन, आपकी किडनी काम नहीं कर रही। किडनी काम नहीं कर रही तो उसके चलते बॉडी के अंदर वेस्ट इकट्ठा हो रहा है और जो वेस्ट इकट्ठा हो रहा है टॉक्सिन के चलते जो एपेटाइट है वो नीचे की तरफ जाती है, भूख कम लगेगी। भूख कम लगेगी तो समय के साथ वजन कम होगा। That's number one. Number two, जब टॉक्सिन्स इकट्ठे होते हैं या किडनी काम नहीं करती है तो आपका सवेरे या दिन में भी लगातार जी मिचलाता है या बार-बार वॉमिटिंग्स होती हैं। इसके चलते आपकी भूख भी गड़बड़ होती है, आपका वजन भी कम होता चला जाता है। नंबर तीन, ऑल दोज पीपल जिनकी किडनी काम नहीं करती है उनको एक स्टमक या पेट के ऊपर फुलनेस मालूम होती है कि नहीं कुछ खाया है तो भी ऐसा लगेगा कि पेट भरा भरा सा है, इसे कहते हैं डिस्पेप्सिया। अगर डिस्पेप्सिया होगा तो भी आपकी भूख कम हो जाएगी एंड वेट आपका कम होगा। तो भूख न लगना is one of the very significant symptom of kidney problem. Now look at the urinary frequency. जहां तक एवरेज अगर हम देखें तो जो एवरेज पर्सन है वो छह से लेकर दस बार तक यूरिन पास करते हैं, six to ten times a day in twenty four hours. लेकिन अगर ये फ्रीक्वेंसी ज्यादा है या फ्रीक्वेंसी कम है, ये दोनों की दोनों जो चीजें हैं वो किडनी की प्रॉब्लम की तरफ इंडिकेट करती हैं। दोनों से मेरा मतलब है कि किडनी की जो प्रॉब्लम है यूरिन की फ्रीक्वेंसी बढ़ सकती है, यूरिन की अमाउंट भी बढ़ सकती है, या यूरिन की अमाउंट कम हो सकती है एंड फ्रीक्वेंसी कम हो सकती है। एंड इनफैक्ट इसके चलते जो किडनी है और फर्दर डैमेज हो जाती है। इसके अलावा लोगों का ऐसा ऑब्जर्वेशन है कि और भी कुछ चीजें दिखाई देती हैं। लोगों को कभी जो यूरिन है उसमें हल्का सा ब्लड दिखाई देता है। कभी-कभी जो यूरिन है जब वो पास करते हैं तो उनका ऐसा ऑब्जर्वेशन है कि बहुत ज्यादा झाग या फ्रॉथ दिखाई देता है। इसका मतलब यह है कि अगर आप कमोड में यूरिन पास करते हैं एंड आपको लगता है कि बहुत उसमें फ्रॉथ आ रहा है, तो एक बार आपको देखने की जरूरत है कहीं ये जो फ्रॉथ है वो किडनी की किसी प्रॉब्लम को इंडिकेट तो नहीं कर रहा है। The next one is the dry and itchy skin. देखिए, जब आपको स्किन में खुजली होती है या इची स्किन होती है तो आपका ऐसा मानना है कि इसमें जो है ऑयल की कमी है, इसके चलते हो रहा है। विंटर सीजन में it's a common problem in it may not really be a part of the disease. लेकिन अगर किडनी प्रॉब्लम्स को हम ध्यान से देखें तो जैसे जैसे किडनी प्रॉब्लम आगे की तरफ बढ़ती है तो जो स्किन है वो ड्राई होने लगती है एंड इची होने लगती है। इनफैक्ट साइंटिफिकली ऐसा माना जाता है कि किडनी अगर ड्राई है एंड इची है तो शायद ये एडवांस्ड स्टेज किडनी डिजीज का इंडिकेशन है। एंड ये होता इसीलिए है क्योंकि आपकी जो बॉडी है उसने टॉक्सिन्स को फ्लश नहीं किया, और अगर टॉक्सिन्स बॉडी के अंदर हैं तो स्किन में इचीनेस होगी, ड्राइनेस होगी एंड वास्तव में स्किन फाउल स्मेलिंग हो जाएगी। तो ये जो प्रॉब्लम्स हैं ये किडनी में टॉक किडनी ना काम करने के चलते जो टॉक्सिन बिल्डअप होते हैं उनके चलते हैं। But the bottom, bottom line is friends, इसको देखिए कि जो किडनी के जो डिसऑर्डर्स हैं अगर आप अर्ली स्टेज में इनको पहचानें, इनको बड़ी आसानी से प्रिवेंट किया जा सकता है, इनको प्रिवेंट किया जा सकता है। और अगर अर्ली स्टेज में इनको पहचाना गया तो ये बात बिल्कुल सही है कि आइडेंटिफाई करके इनको ट्रीट किया जा सकता है। जो kidney stones हैं, ये जो किडनी इंफेक्शंस हैं, for that matter kidney disorders हैं, there are certain group of people जिनमें होने की पॉसिबिलिटी हमेशा ज्यादा होती है। अगर हम उन लोगों को देखें जिनका हायर ब्लड प्रेशर है या हाइपरटेंशन है, उन लोगों को देखें जिन्हें डायबिटीज मेलाइटस है, जिनकी अनकंट्रोल्ड है, या उन लोगों को देखें जिनको डिसलाइपिडीमिया है, हाई कोलेस्ट्रॉल है, हाई ट्राइग्लिसराइड है। इसका मतलब ये तीन ग्रुप के लोग हैं, hypertension, diabetes and dyslipidemia. These are the group of people जिसमें Kidney Damage होने की जो पॉसिबिलिटी है वो हमेशा ऊपर की तरफ होती है। अगर इसको प्रॉपर चेक किया गया, अर्ली स्टेज में इसको पहचाना गया, तो मेरा ऐसा मानना है कि इसको ट्रीट करने में प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। लेकिन ये जो I mean, ग्रुप के लोग हैं जो मैंने अभी आपके सामने रखे, इनके लिए इंपॉर्टेंट है कि ये अपने जो सिम्टम्स हैं उनको प्रॉपर मॉनिटर करें, एक एनुअल हेल्थ चेकअप कराएँ और एक किडनी की हेल्थ पर ध्यान दें। और अगर थोड़ी सी भी गड़बड़ है तो वास्तव में जो ट्रीटमेंट है उसको अर्ली री इंस्टीट्यूट या इंस्टीट्यूट करने की जरूरत है ताकि किडनी को सेव किया जा सके। इसका मतलब यह है कि किडनी के जितने भी सिम्टम्स हैं वो बहुत धीरे-धीरे आते हैं। प्रॉब्लम सबसे बड़ी यही है कि जब किडनी ज्यादा डैमेज हो जाती है तब Kidney के सिम्टम्स आते हैं। जब आप इन्वेस्टिगेट करते हैं तो सामने आता है कि Kidney ऑलरेडी इतने डैमेज हो चुकी है कि शायद इसका रिवर्सल पॉसिबल नहीं है। इसलिए अगर आप ससेप्टेबल एज ग्रुप में हैं, यानी आपको हाई ब्लड प्रेशर है, आपको डायबिटीज है, आपके कोलेस्ट्रॉल ट्राइग्लिसराइड बढ़े हैं, तो आपको एक रेगुलर चेकअप की जरूरत है ताकि स्पष्ट रहे कि Kidney में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। अगर damaged kidney and toxic kidney को समझने में यह वीडियो आपको हेल्प करता है तो जरूर शेयर करें। मैं dr v k mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.